हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे 17 October 2020 का असम का डेली करंट अफेयर्स। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का डिस्कशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग क्विज डिस्कस करेंगे। तो आज का क्विज का सबसे पहला क्वेश्चन है, Panchayati Raj was first introduce in India in October 1959 in which of the following state. तो इंडिया में पंचायती राज सिस्टम सबसे पहले कौन सा स्टेट में लागू किया गया था? उस स्टेट का नाम है राजस्थान। राजस्थान का नागौर डिस्ट्रिक्ट में 2 अक्टूबर 1959 में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। पंचायती राज जो है आपको पार्ट नंबर 9 में मिलेगा, ठीक है। इसको इंट्रोड्यूस, इंट्रोड्यूस किया गया था 73 अमेंडमेंट 1992 ईयर में। स्टार्टिंग में जब संविधान लिखा गया था उस समय नहीं था, इसको बाद में अमेंडमेंट करके इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which part of the Indian constitution provides for establishing India as a welfare state. तो इसके बारे में आपको पार्ट नंबर 4 में जिसमें डीपीएसपी दिया है उसमें इसके बारे में डिस्कस किया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum strength of the Lok Sabha provided by the Indian constitution. Lok Sabha का मैक्सिमम सीट होता है 552, लेकिन प्रेजेंट में कितना है? प्रेजेंट में है 545, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम सीट पूछा था, इसलिए सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which of the following dates was first international yoga day celebrated. सबसे पहली बार योगा डे कब मनाया गया था? 2015 21 जून को मनाया गया, गया था। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति, नीति आयोग स्टैंड्स फॉर। नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बारे में और भी डिस्कस कर लेते हैं। इसका चेयरमैन कौन है? नरेंद्र मोदी। वाइस चेयरमैन कौन है? राजीव कुमार। सीईओ कौन है? अमिताभ कांत। हेडक्वार्टर कहाँ पे? न्यू दिल्ली। फॉर्मेशन 2015 में हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Baksa district of Assam was created from the parts of which of the following district. Baksa district कौन सा डिस्ट्रिक्ट से अलग होकर बना था? तो उसका नाम क्या क्या है? उसका नाम है बरपेटा, नलबारी और कामरूप। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग आज का करंट अफेयर्स को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, Arundhati gold scheme is a scheme of which of the following state. तो अरुंधति गोल्ड स्कीम कौन सा स्टेट का स्कीम है? उस स्टेट का नाम है असम। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बारे में और भी डिटेल्स यहाँ पे दिया है, वीडियो को पॉज करके या फिर आपको पीडीएफ मिल जाएगा, वहाँ से पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following state और UTs launch a campaign red light on गाड़ी off to tackle air pollution in the national capital. उस यूटी का नाम क्या है? वही स्टेट नहीं यूटी है, उसका नाम है दिल्ली। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which date world food day was observe. World food day कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 16 अक्टूबर। अक्टूबर महीना में जो भी इंपॉर्टेंट डेट पार हो चुका है यहाँ पे पीडीएफ से रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently first Oscar winner costume designer Bhanu Athaiya pass away, she won Oscar for her work in which of the following movie. तो किस मूवी के लिए उनको ऑस्कर अवार्ड मिला था? उस मूवी का नाम है गांधी। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has been appointed as India's next permanent representative to UNESCO. तो किसको बनाया गया है नेक्स्ट परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव? उनका नाम है विशाल शर्मा। तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग कल का होमवर्क का आंसर डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन का आंसर है option number D, next question का आंसर ऑप्शन नंबर सी है। तो इसको मैच कर सकते हैं। आज का होमवर्क का क्वेश्चन दो है, इसका सही आंसर आपको कमेंट करके बताना है। इस वीडियो का पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। तो आज का वीडियो में इतना ही रहेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.